दोस्तों, पिछले साल जब Indian Navy में पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant को कमीशन किया गया था, तब से ही एक खबर चर्चा में था कि Indian Navy के द्वारा आईएनएस विक्रांत के बाद और एक इंडिजीनियस Aircraft Carrier को बनाया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, तब ये कंफर्म नहीं था कि Indian Navy के तरफ़ से किस तरीके के Aircraft Carrier को नेक्स्ट Aircraft Carrier के रूप में बनाया जाएगा, मतलब क्या एक बहुत बड़े Aircraft Carrier बनेगा या फिर आईएनएस विक्रांत जैसे सिमिलर साइज़ के Aircraft Carrier बनेगा। लेकिन दोस्तों, अब ये दुविधा एक तरीके से दूर होने जा रहा है, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक Indian Navy अब एक मेगा डील के अंतर्गत और एक Aircraft Carrier के ऑर्डर देने जा रहा है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि Indian Navy को और मॉडर्नाइज करने के लिए नेवी की तरफ़ से एक बहुत बड़े मूव लिया जा रहा है और इस मूव के अंतर्गत कोची शिपयार्ड लिमिटेड को दूसरे Aircraft Carrier निर्माण करने को लेकर गवर्नमेंट की तरफ़ से एक प्रस्ताव दिया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ऑलरेडी मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस के सामने दूसरे Aircraft Carrier को लेकर प्रपोजल पहुँच चुका है, जिसे कि इंडिजीनियस Aircraft Carrier टू मतलब IAC टू प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है। अब दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस की तरफ़ से जल्द ही इस प्रपोजल को आगे बढ़ाने को लेकर भी सोच विचार रखा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत बनाए जाने वाले सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होगा। अब इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो Aircraft Carrier को बनाया जाना है वो कोची शिपयार्ड लिमिटेड में खास करके केरल में लाखों के संख्या में जॉब क्रिएट करेगा और दोस्तों ये जॉब आने वाले पांच से छह साल तक कंटिन्यू रहेगा। दोस्तों, पिछले साल ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कोची में ही Indian Navy के लिए पहला इंडिजीनियस Aircraft Carrier मतलब आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया गया था और दोस्तों ये भारत में बनने वाला सबसे बड़ा जहाज़ भी है। दोस्तों, ये भारत के सबसे महत्वपूर्ण और सबसे मेगा प्रोजेक्टों में से एक है जो फ़िलहाल कंप्लीट तो हो चुका है और दोस्तों इसे कोची शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा ही बनाया गया था और पिछले साल जब कोची शिपयार्ड लिमिटेड की तरफ़ से इस जहाज़ को Indian Navy को सौंपा जा रहा था, तभी कोची शिपयार्ड लिमिटेड की तरफ़ से घोषणा कर दिया गया था कि अगर और एक aircraft carrier Indian navy Kochi shipyard के द्वारा बनाना चाहता है और अगर ये Aircraft Carrier आईएनएस विक्रांत के ही जैसा होगा तो पांच साल के अंदर इस Aircraft Carrier को कोची शिपयार्ड लिमिटेड बना के Indian Navy को दे सकता है। ऊपर से दोस्तों अगर Indian Navy के रिक्वायरमेंट को देखा जाए तो यहाँ पे टोटल तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों के इनिशियल रिक्वायरमेंट है कि ताकि हमेशा दो Aircraft Carrier दोनों कोस्ट में तैनात रह सके और उसी समय तीसरे Aircraft Carrier रिफिट या मेंटेनेंस से गुजारा जा सके। अब ऐसे में अगर देखा जाए तो फ़िलहाल Indian Navy के पास दो ऑपरेशनल Aircraft Carrier है, जिनमें एक तो है आईएनएस विक्रमादित्य मतलब रशिया से खरीदा हुआ Aircraft Carrier, तो वहीं पे दूसरा है आईएनएस विक्रांत मतलब भारत में इंडिजीनियसली बनाया हुआ Aircraft Carrier. अब इन दोनों Aircraft Carrier के बाद एक तीसरे Aircraft Carrier का आवश्यकता था, लेकिन अब तक बातें वहीं पे ही अटका हुआ था कि तीसरा Aircraft Carrier किस तरीके का होगा। पहले के प्लान के मुताबिक तीसरा Aircraft Carrier को एक पैंसठ हज़ार टन के Aircraft Carrier के रूप में बनाया जाना था और ये स्की जंप वाले Aircraft Carrier मतलब आईएनएस विक्रांत और विक्रमादित्य जैसे Aircraft Carrier नहीं होगा, बल्कि ये एक फ्लैट डेक Aircraft Carrier होना था, जिसके ऊपर कैटापुल्ट लॉन्चिंग और अरेस्टिंग वायर जैसे इक्विपमेंटों को लगाया जाना था ताकि बड़े आकार के एयरक्राफ्टों को भी यहाँ से टेक ऑफ़ करवाया जा सके। पर दोस्तों इस तरीके के Aircraft Carrier संपूर्ण एक नए डिज़ाइन के अंतर्गत बनाया जाना है, मतलब इसके लिए एक बहुत लंबा समय लगेगा और अगर इतने लंबे समय के अंतर्गत प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाता है तो तब तक आईएनएस Vikramaditya Aircraft Carrier भी रिटायर्ड हो जाएगा और Indian Navy के जो तीन Aircraft Carrier को एक ही साथ ऑपरेट करने का सपना है, वो फिर से सपना ही रह जाएगा। अब ऐसे में दोस्तों बजट भी इतने बड़े Aircraft Carrier के लिए बहुत अधिक चाहिए और इन दोनों दिक्कतों को देखते हुए कुछ महीने पहले ये खबर आया था कि Indian Navy के तरफ से फिलहाल बड़े Aircraft Carrier के जो सपना है उसे कुछ दिन के लिए होल्ड करते हुए पहले एक आईएनएस विक्रांत के ही सिस्टर शिप को बनाया जाएगा ताकि तीन Aircraft Carrier को एक ही साथ ऑपरेट करने का जो Indian Navy का सपना है उसे पूरा किया जा सके। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि जो दूसरा इंडिजीनियस Aircraft Carrier होगा, वैसे तो ये आईएनएस विक्रांत के ही डिजाइन पे होगा, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है, जैसे कि इसका आकार में थोड़ा बदलाव और इसके वजन में थोड़ा बदलाव हो सकता है। दूसरी तरफ दोस्तों Indian Navy के जो carrier based multi role fighter aircraft है उसके जरूरतों को पूरा करने के लिए भी गवर्नमेंट के तरफ से कदम आगे बढ़ाया गया है और पहले कदम के अंतर्गत जहां पे 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है, तो वहीं पे इन 26 एयरक्राफ्टों की खरीदारी के बाद Indian Navy के स्वदेशी एयरक्राफ्ट मतलब twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों को Indian Navy के बेड़े में शामिल किया जाएगा। और दोस्तों इनिशियली जो आईएनएस विक्रांत और विक्रमादित्य है ये मिग 29 और राफेल एम जैसे एयरक्राफ्टों के बेड़े के साथ ही ऑपरेट होगा, लेकिन बाद में इन मिग 29 एयरक्राफ्टों का जगह twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के द्वारा लिया जाएगा। हालांकि दोस्तों इसके बाद अगर तीसरे Aircraft Carrier बनता है तो उसके ऊपर संपूर्ण रूप से ये twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों का ही तैनाती होगा। और दोस्तों आत्मनिर्भर भारत को लेकर जिस तरीके का संकल्प उठाया जा रहा है उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि शायद स्वतंत्रता के जो सौवां वर्षगांठ होगा, मतलब 2047 के बाद इंडिया और किसी भी तरीके से एक भी हथियार के लिए किसी अन्य देश के ऊपर निर्भर नहीं होगा और भारत में जितने भी हथियार बनेगा वो भी 100% इंडिजीनियस होगा। अब दोस्तों एयरक्राफ्ट और हथियारों का बात हो ही रहा है तो यहाँ पे मैं आप लोगों को और एक बड़ा डेवलपमेंट के बारे में बता देता हूँ। और दोस्तों ये डेवलपमेंट है C-295 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को ऑफिशियली इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में इंडक्ट करना। दोस्तों कुछ दिन पहले स्पेन के फैसिलिटी से इंडियन एयरफोर्स को C-295 एयरक्राफ्ट सौंपा गया था और दोस्तों इस एयरक्राफ्ट को रिसीव करने के लिए इंडियन एयरफोर्स के चीफ भी स्पेन पहुंचे थे और दोस्तों उसके बाद वहां से इस एयरक्राफ्ट को फ्लाई करके इंडियन एयरफोर्स के अधिकारी के द्वारा ही इंडिया लाया गया। और दोस्तों इंडिया में इन एयरक्राफ्टों को लाने के बाद अब इन एयरक्राफ्टों को ऑफिशियली इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में इंडक्ट करने का तैयारी किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक 13 सितंबर के दिन जहां पे स्पेन के द्वारा भारत को ये एयरक्राफ्ट सौंपा गया था, तो वहीं पे 25 तारीख के दिन मतलब आने वाले 2 से 3 दिनों के अंदर इस एयरक्राफ्ट को Indian Navy के बेड़े में ऑफिशियली इंडक्ट किया जाएगा। हालांकि दोस्तों 25 तारीख के दिन इसे इंडक्ट करने के बाद आशा किया जा रहा है कि 8 अक्टूबर के दिन मतलब इंडियन एयरफोर्स डे के दिन उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में जो एयरफोर्स के तरफ से परेड को आयोजित किया जाएगा वहां पे भी ये एयरक्राफ्ट हो। दोस्तों फिलहाल इस एयरक्राफ्ट को इंडिया में लाके वडोदरा में ही रखा गया है, जहां पे कि इंडियन एयरफोर्स का एक बेस है और ये भी रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि पहला स्क्वाड्रन को भी बड़ोदरा में ही तैयार किया जाएगा। अब यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के स्क्वाड्रन में करीबन 10 से 12 एयरक्राफ्ट होता है और इंडिया की तरफ से टोटल 56 ऐसे एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है, जिनमें 16 एयरक्राफ्ट तो डायरेक्टली इंडिया को मिलेगा, जबकि बाकी के एयरक्राफ्टों को मतलब करीबन 40 एयरक्राफ्टों को भारत में ही टाटा कंपनी के साथ मिलकर एयरबस कंपनी के द्वारा निर्माण किया जाएगा। दोस्तों पहला एयरक्राफ्ट का डिलीवरी तो हाल ही में ही हुआ है, लेकिन आशा किया जा रहा है कि दूसरा एयरक्राफ्ट का जो डिलीवरी है वो अगले साल के पहले कुछ महीनों के अंदर कर दिया जाएगा, जबकि 16 के 16 एयरक्राफ्टों का डिलीवरी इंडियन एयरफोर्स को अगस्त 2025 तक कर दिया जाएगा, जबकि मेक इन इंडिया में जो एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा रहा है मतलब पहला भारत में बने हुए C-295 एयरक्राफ्टों का डिलीवरी सितंबर 2026 में होगा। और दोस्तों इसी तरीके से एक के बाद एक एयरक्राफ्टों को डिलीवर करते हुए सभी एयरक्राफ्टों का डिलीवरी अगस्त 2031 तक संपूर्ण किया जाएगा। मतलब पांच साल में 40 एयरक्राफ्टों को भारत में निर्माण करके इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में जोड़ा जाएगा। और दोस्तों इसका मतलब सिंपल है कि हर साल इंडिया को आठ एयरक्राफ्टों का डिलीवरी इंडिया के फैसिलिटी से होगा। अब दोस्तों यहाँ पे C-295 aircraft को अगर देखा जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये दुनिया का one of the best light to medium transport aircraft है, जिसे ऑपरेट करने के लिए दो क्रू मेंबर का जरूरत होता है। एयरक्राफ्ट का कैपेसिटी करीबन 73 ट्रूप्स या फिर कहे तो 48 पैराट्रूपर्स या 12 स्ट्रेचर का है, जबकि कुछ कंडीशन में ये 27 स्ट्रेचर्स को तो कैरी कर सकता है। हालांकि इसके पेलोड क्षमता जो है वो नॉर्मली 7050 किलोग्राम है, जबकि ओवरलोड कंडीशन में ये 9250 किलोग्राम तक पेलोड को कैरी कर सकता है। एयरक्राफ्ट के अगर आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई करीबन 24.46 मीटर मतलब 80 फीट 3 इंच है, तो वहीं पे इसका विंग स्पैन 25.81 मीटर मतलब 84 फीट 8 इंच है। एयरक्राफ्ट का हाइट 8.66 मीटर मतलब 28 फीट 5 इंच है, तो वहीं पे इसका विंग स्पैन 559 स्क्वायर मीटर मतलब 640 स्क्वायर फीट है। दोस्तों एयरक्राफ्ट के maximum take off weight normal condition में 21,000 किलोग्राम है, जबकि ओवरलोड कंडीशन में 23,200 किलोग्राम है, जबकि नॉर्मल कंडीशन में इसके मैक्सिमम लैंडिंग वेट 20,700 किलोग्राम है और ओवरलोड कंडीशन में यही वेट 23,200 किलोग्राम है। दोस्तों एयरक्राफ्ट के फ्यूल कैपेसिटी भी करीब करीब 7,650 लीटर है, जबकि वहीं पे इसमें इंजन के रूप में दो Pratt Whitney Canada PW one two seven G turboprop engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें से हर एक इंजन का क्षमता करीब करीब 1972 किलोवाट है, तो वहीं पे इमरजेंसी कंडीशन में ये 2177 किलोवाट तक पावर जनरेट कर सकता है। एयरक्राफ्ट के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इसका क्रूज स्पीड करीब करीब 482 किलोमीटर पर आवर है, तबकि वहीं पे इसका रेंज करीबन 1555 किलोमीटर से लेके 2148 किलोमीटर तक है। हालांकि एयरक्राफ्ट के फेरी रेंज करीब करीब 5000 किलोमीटर है और सर्विस सीलिंग 4 किलोमीटर से भी अधिक है। वहीं पे एब्सोल्यूट सर्विस सीलिंग बताया जा रहा है कि 9 किलोमीटर से भी अधिक है, मतलब ये 30,000 फीट के भी अधिक ऊंचाई में जा सकता है। दोस्तों इस एयरक्राफ्ट का सबसे खास बात यह है कि ये काफी छोटे रनवे से टेक ऑफ कर सकता है और इसके टेक ऑफ के लिए केवल मात्र 844 मीटर लंबा रनवे का जरूरत होता है, जबकि लैंडिंग के लिए 1025 मीटर रनवे भी इसके लिए काफी है। हालांकि दोस्तों इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इन एयरक्राफ्टों के जिन वेरिएंटों को परचेस किया गया है वो ट्रांसपोर्ट वेरिएंट है, जबकि इसके कुछ हथियारों से लैस वेरिएंट को भी बनाया गया है, जिनमें छह हार्ड पॉइंट्स है और तीन तीन हार्ड पॉइंट हर एक विंग के नीचे है, जिनमें बाहर वाले हार्ड पॉइंट में 300 किलोग्राम के हथियारों को लगाया जा सकता है, बीच वाले में 500 किलोग्राम और एकदम अंदर वाले हार्ड पॉइंट में करीब करीब 800 किलोग्राम वजन के हथियारों को लगाया जा सकता है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि दूसरे Aircraft Carrier के साथ Indian Navy के ताकत को मजबूत करने को लेकर जो तैयारी किया जा रहा है वो Indian Navy के लिए कितना बड़ा डिसीजन है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।